नमस्कार 11 अगस्ट 2023 को मुझे राज्यसभा से सस्पेंट किया गया था यानि कि भारत की संसद से नीलंबित किया गया अपने सस्पेंशन को सवाप कराने के लिए और फिर से सदन के भीतर जाकर आपकी अवास उठाने के लिए मुझे सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा ठटाना पड़ा जी हाँ नियाए के मंदित टेंपल और जस्टिस जाकर नियाए की गुहार लगाने पड़े वानडर्बल सुप्रीम कोर्ट अब इंडिया ने मेरे सस्पेंशन के संदर्ड में जो मैंने याज का दाय करे थी उसका संग्यान लिया और उसमें हस्तक्षेग किया कुछ तम ने आयाले के हस्तक्षेग के बाद मेरी सस्पेंशन समात होई जीना आज संसद्धवन के भीतर एक प्रस्ताव लाकर मेरी सस्पेंशन को खत्म किया गया करेब करेब 115 दिन तक मुझे सस्पेंट रखा गया 115 दिन तक मैं आपकी अवाज संसद्धवन के भीतर जाकर नहीं नुखा सकता 115 दिनों तक आपके सवाल मैं सरकार से नहीं पूछ सका, आपके भग की आवाज नहीं उखा सका और जो जवाब आप सरकार से जहते थे, वो जवाब आपके लिए नहीं ला सका लेकिन मुझे खुशी है कि 115 दिन के बाद भी सभी मेरी सस्पेंशन आए समाप पी इसके लिए मैं हाज चोड़कर, Honorable Supreme Court of India का और चेर्मेंड राज्य सभागता बहुत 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 रियादा करता हूँ इस 115 दिन के नीलंबन के मेरे समय में मुझे आप सब की बहुत दुआएं, बहुत आशिवाद, बहुत प्यार मिला आप लोगोंने मुझे फोन करकर, मेसेज करकर, इमेल डालकर, मिलकर, बहुत प्यार दिया, आशिवाद दिया, हिम्मद दी लड़ाई लड़ने की, डटे रहने की और इन लोगों से मुकाबला करने की मैं आपकी सारी दुआओं के लिए आपके आश्रवार प्यार के लिए तहे दिल से आपका धन्यवाद करता हूं और अंत में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि दुआ करो इस सलामत रहे हिम्मत हमारी ये एक चिराग कई आंधियों पर भारी है जैनिक